पुराने प्यार की फिर होगी बारिश और लव मैरिज वालों के लिए भी करना है यही उपाय। नमस्कार मित्रों, स्वागत है SiddhTotke चैनल पर आप सबका एक बार फिर से। इस वीडियो में जो आप जानने वाले हैं वो है कि अगर आपका प्यार बिछड़ गया है, किसी वजह से दूरी आ गई है, आप दोनों अलग अलग रहते हैं या फिर कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है, तो उस बात को ख़त्म करने के लिए आप इस उपाय को कर सकते हैं। जिससे प्रेम कर सकते हैं उससे प्रेम विवाह करना चाहते हैं, कोई अड़चन बाधा आ रही है, किसी तरह की कोई दिक्कत है, जाति से संबंधित कोई दिक्कत है, तो उन सब बातों को एक तरह का वो भ्रम है, उसको अगर मिटाना चाहते हैं तो उसको मिटाने के लिए आपको इस इस उपाय को करना चाहिए जो आज के वीडियो में हम बताएंगे। और इस वीडियो को पूरा देखेंगे आप, साथ ही इसको शेयर भी करेंगे ताकि दूसरे लोगों को भी इसका फ़ायदा हो। यहाँ पर बुराई क्या है? बुराई सिर्फ इतनी सी है कि आप अपने माता पिता के अगेंस्ट जा कर के, उनके विरोध में खड़े होकर के, उनसे बिना सहमति बनाए जब विवाह करते हैं तो दिक्कतें बहुत ज़्यादा आती हैं। तो हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमें अपने परिवारीजनों को अपने किसी भी शुभ कार्य में साथ ज़रूर लेना चाहिए। इससे क्या होता है कि जो कार्य आप करते हो वो बहुत बली हो जाता है और उसमें दुराव, बिखराव या टूट जल्दी से पैदा नहीं होता, बिखराव नहीं आता है। रिश्ता कितना भी बिगड़ता हुआ सा महसूस हो, लेकिन वो आखिर तक बच जाता है, टूटता नहीं है। इसलिए अपनों का साथ है ज़रूरी, तो उनको अपने साथ ज़रूर लाइए। अब चलिए उपाय की तरफ चलते हैं। उससे पहले जो लोग नए हैं तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। इससे आपको आने वाले वीडियोस की जानकारी होगी और आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो आज का वीडियो इस बारे में है कि आप किसी भी गुरुवार के दिन और किसी भी धर्म स्थल पर, जो आपके आसपास कोई भी मंदिर है, किसी और धर्म जाति के हैं, तो जैसा भी है आपके यहाँ का हिसाब किताब, उस तरीके से आपको, वैसे ख़ास तौर से ये हिंदू धर्म के लिए ही वर्णित है उपाय, लेकिन फिर भी अगर आप अन्य धर्म से संबंधित हैं और उपाय को करना चाहते हैं तो आप भी इसे ट्राई ज़रूर करें। अपने धर्म स्थल पर जा कर के ट्राई करें, अगर संभावना है इस बात की, यानी कि आपको छूट है करने की। तो उपाय ऐसा है कि आपको सफ़ेद कपड़ा पहनना, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो। लड़का है तो सफ़ेद शर्ट्स वगैरह पहने, कुर्ता पजामा पहन सकते हैं, कुर्ता पजामा सबसे अच्छा है सफ़ेद में। उसी तरीके से लड़कियां हैं तो सूट पहन सकती हैं, वो सफ़ेद रंग में सबसे अच्छा रहेगा। तो सफ़ेद साड़ी पहनना अच्छा नहीं माना जाता है, लेकिन सफ़ेद रंग के सूट वगैरह आप पहन सकते हैं, कुर्ता सलवार पहन सकते हैं, वो सब चलेगा। वो पहन करके आपको अपने पास के किसी मंदिर में जाना चाहिए और मंदिर में जा कर के वहाँ पर आपको सिर्फ इतनी सी बात करनी है, इतनी सी बात कि लाल गुलाब ले लें और चमेली का इत्र ले लें, बस यही ले जाके वहाँ अर्पित कर देना है और भगवान से प्रार्थना करनी है कि आपका प्रेम विवाह अच्छे से हो जाए, उसमें किसी तरह की बाधा ना आए, कोई रुकावट ना आए।
ये काम करेंगे। इसके साथ में एक मंत्र है आपको जो रोज़ पढ़ना चाहिए, वो है ओम क्लीम नमः। इस मंत्र का प्रयोग करेंगे, रोज़ करना चाहिए, रोज़ इसका जाप करें, जितनी देर कर पाते हैं उतना ही अच्छा रहेगा। मंत्र गिनती के अनुसार नहीं, अपने मन के अनुसार आप कर सकते हैं। रोज़ करेंगे, रोज़ करेंगे। फ़ायदा ये है कि इससे जो आपका प्रेमी या प्रेमिका है उसका ध्यान आपकी तरफ आएगा और वो जो बार बार दूर हटते हैं, बहक जाते हैं या किसी तरह की और समस्या खड़ी होती है, वो सब कुछ मिट जाएगी और वो हमेशा हमेशा के लिए आपका हो जाए। तो इसलिए आपको ओम क्लीम नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए, रोज़ करना चाहिए, नहा धो करके करेंगे, बहुत ही अच्छा फ़ायदा देगा। अब अगर किसी की समस्या राहु से जुड़ी हुई है कि उसको पता हो कि राहु से समस्या मिल रही है हमें, प्रेम संबंध ऐसा है जो शादी के बाद का हो गया है, तो वो शाम के वक्त में या रात के टाइम पे यानी सूरज ढलने के बाद ओम रांग राहुवे नमः यानी राहु का मंत्र जप करता है तो उसको शांति मिलती है और प्रेम में जो समस्या है वो भी दूर होती है। तो आप ये समझ लें कि ये उपाय आपको हर तरीके से लाभ पहुंचा करके एक अच्छे जीवन को आपको देते हैं, इसलिए आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।